Zombie Apocalypse.
आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार। मैं KEHKESHA AMRIN स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel KBC girl KEHKESHA AMRIN में। तो स्वागत है सभी का आज यानी कि 19 नवंबर 2021 के daily current affairs one liner series में। ओके, सो आज हम 10 सवाल करेंगे, साथ में क्विज भी करेंगे। और
नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल में और भी वीडियोस अपलोडेड है, डेली current affairs series में अपलोड करती हूँ, वो ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल के साथ जुड़ जाएं, प्लीज़ सपोर्ट करें।
तो पहला सवाल है कि यूएन सेक्रेटरी जनरल में किसे भारत में संयुक्त राष्ट्र के रेसिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया गया है? ठीक है, शॉम्बी शार्प इनका नाम है। तस्वीर भी आप देख सकते हो, इनको यूएन सेक्रेटरी जनरल के तरफ से, मतलब उनके द्वारा किया गया है भारत में संयुक्त राष्ट्र का रेसिडेंट कोऑर्डिनेटर। ठीक है, तो यूनाइटेड नेशंस की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। अभी इसके हेड है एंटोनियो गुटेरस और टोटल 193 कंट्रीज इसकी मेंबर है और हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में। ओके, सो साथ में फैक्ट्स भी थे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, राजनाथ सिंह ने कहा पुनः निर्मित रेजांगला युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया है? ठीक है, राजनाथ सिंह जो कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने रेजांगला युद्ध स्मारक का उद्घाटन, मतलब ये पुनः निर्मित दोबारा जिसको बनाया गया लद्दाख में, इसकी, इसका उद्घाटन किया है। लद्दाख की कैपिटल लेह है और राजनाथ सिंह हमारे डिफेंस मिनिस्टर यानी कि रक्षा मंत्री हैं। ठीक है, सो इम्पोर्टेंट है। Next question, so third question है कि कल्पथी रथ महोत्सव, ठीक है, कल्पथी चैरियट फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? ठीक है, यहाँ पे आप तस्वीर भी देख सकते हो, ये चैरियट फेस्टिवल होता है। सो केरला जिसकी कैपिटल तिरुवनंतपुरम है, वहीं पे कल्पथी रथ महोत्सव मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने सलमान खान को कोविड वैक्सीन एम्बेसडर बनाया है? ठीक है, मतलब सलमान खान जो कि बहुत ही प्रख्यात अभिनेता हैं, उनको महाराष्ट्र राज्य की सरकार ने कोविड वैक्सीन का एम्बेसडर बनाया है। सो ये Oneliner के तौर पे था, सो इम्पॉर्टेंट है, याद रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। सो पांचवा सवाल है कि India's first fisheries business incubator का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? ठीक है, मतलब भारत की पहली फिशरीज बिजनेस इंक्यूबेटर गुरुग्राम हरियाणा में इसका उद्घाटन किया गया है। क्यों किया गया है? सो बेसिकली मत्स्य पालन यानी फिशरीज के लिए किया गया है। तो हमारे minister of fisheries animal husbandry and dairying कौन है? पुरुषोत्तम रूपाला जी। मत्स्य पालन के क्षेत्र में विकास के लिए इसका उद्घाटन किया गया है। ठीक है, इंडिया की पहली है तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है।
नेक्स्ट सवाल, प्राकृतिक चिकित्सा दिवस, ठीक है, प्राकृतिक चिकित्सा दिवस हाल ही में कब मनाया गया? आपको बताना है। चिकित्सा मतलब मेडिसिन होता है, सो बेसिक बोल सकते हैं नेचुरोपैथी डे, ठीक है। सो 18th November, 18 नवंबर को मनाया गया अभी हाल ही में नेचुरोपैथी डे, या फिर हिंदी में बोल सकते हैं प्राकृतिक चिकित्सा दिवस। ओके, प्लीज़ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज का सातवां सवाल है कि इंटरनेशनल जिम्नास्टिक्स फेडरेशन के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? ठीक है, यहाँ जिम्नास्टिक्स फेडरेशन की बात की जा रही है। सो मोरिनारी वातानाबे, जिनकी तस्वीर आप देख सकते हो, उनको ही अभी इंटरनेशनल जिम्नास्टिक्स फेडरेशन का अध्यक्ष बनाया गया है। ठीक है, क्या नाम है? मोरिनारी वातानाबे। नेक्स्ट सवाल, कौन सा देश आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 की मेजबानी करेगा, मतलब होस्ट करेगा? 2025 में जो आईसीसी चैंपियन चैंपियंस ट्रॉफी होगी उसकी मेजबानी करेगा। सो पाकिस्तान करने वाला है। ठीक है, सो यहाँ पे ICC international cricket council champions trophy Pakistan 2025, आप तस्वीर भी देख सकते हो। सो इसका राइट आंसर पाकिस्तान है। नेक्स्ट सवाल है कि किस देश को यूनेस्को ने कार्यकारी बोर्ड के 2021 से 25 के कार्यकाल के लिए वापस चुना है? ठीक है, मतलब इनका कार्यकाल अभी इस देश का चल रहा था और सही जवाब है इंडिया, और वापस इसको 21 से 25 के लिए चुन लिया गया है। यूनेस्को की full form United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. Next सवाल और आखिरी है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने टेक नीव एट द रेट 75 का उद्घाटन किया है? सो विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी मंत्रालय है। ठीक है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने टेक नीव एट द रेट 75 का उद्घाटन किया है। चलिए बढ़ते हैं क्विज की तरफ। तो पिछले क्विज में पूछा था कि टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में रवि दहिया ने कौन सा पदक जीता और ये किस खेल से जुड़े हैं? सो सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है और ये रेसलिंग से जुड़े हैं। सो ये था आज का मतलब पिछला क्विज, और आज का क्विज है लवलीना बोरगोहेन, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में कांस्य पदक जीता है, वो किस खेल से जुड़ी हैं? ठीक है, लवलीना बोरगोहेन ये कहाँ से बिलोंग करती हैं ये भी मुझे कमेंट करके बताइए। और पिछले क्विज में सभी लोगों ने कमेंट बिल्कुल सही सही किया था, सो बहुत बढ़िया। इस तरीके से कमेंट करते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए, और मिलती हूँ कल आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, bye bye, stay safe and stay happy. And हाँ, please don't forget to subscribe to our channel.